क्लासिक 350 के स्टील ब्लैक एंड गंड मेटल ग्रे एक ऐसा लोता बाइक है जाए पर आपको कमपनी फिटेट एलोई हुईल मिल जाती है और साथ सद मिलती है ट्यूब लेस्टाय क्लासिक 350 के दो नया बाइक है इस क्लासिक 350 के सीरीज में काफी सारे नया आपडेट्स हुआ है जो प्रिविएस वाला वीडियो में मैं शेयर किया था आज डिटेल्स में इस बाइक का वाकरांड रिव्यू शेयर करने वाले है स्पेसिविकली इस कलर के बारे में डिटेल्स बताएंगे process शुरू करने से पहले special thank to Shiliguri distributor to provide me this bike आप अकर इस वीडियो देख रहे हूंuest और कोई भी बाइक के लिए आप शीरीगूरी distributor जो सेबहले रोट के पास Roil Demodid के स uğrapsMAN वहापके बाइक सारे बाइक सारे वेरियंट्स यहां पर आपको एवेलेबल मिल जाएगी तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं इस बाइक की डिटेल्स वाकरन रिव्यू बताते हैं इस कलर स्कीम के बारे में बताएंगे नया वाला क्लासिक में क्या क्या चेंजेस आपको उफर की जाती है और फिर उसके साथ बताएंगे इस बाइक की लेटेस्ट अंडर प्राइस तो सबसे पहले दोनों बाइक का कलर आपको दिखाते हैं देखिए यह हमारे पास जो है मिड वेरियंट का बाइक है इसमें आपको दो कलर आप्शन मिल जाती है यह है स्टील्थ ब्लैक में पूरा जो बाइक है पूरा बाइक ब्लैक में आपको मिल जाती है यहाँ पर देखिए जो फियुल टैंक है यह भी ब्लैक है यहाँ पर लोगो जो है यह भी प्यूर ब्लैक कलर के साथ आती है जो बेंट पाइप है यह भी पूरा ब्लैक फिनिस के साथ यहाँ पर पाउडर कोड़ इंगः क्लाइश तो दोनों तरोग कि लूक एक्डम उनिक एकडम डिफ्रेंट बनाती है अभी अगर front section से शुरू करें, सबसे पहले बाइक को करते हैं, on. तो यहाँ पर जो light setup देख सकते हैं, full LED light setup के साथ यह बाइक आती, यहाँ पर split LED headlamp आपको देखने को मिल जाते हैं, और जो tiger eye light थाना, पहले यह bulb light के साथ आता था, अभी इसमें भी आपको LED lights दी गई है, और side indicators एक बाद जला के आपको दिखाते हैं, यहाँ से करते हैं hazard light को on, और देख सकते हैं, जो side indicators हैं, सारे जो lights हैं, यहाँ पर LED light setup आपको यहाँ पर मिल जाती है, और rare profile के अगर बात करें, rare में भी सारे जो lights हैं, यहाँ पर आपको सारे LED lights आपको मिल जाती है, यह एक नया edition है, पहले यह सब lights जो है LED में नहीं आता था, पर अभी जो all new classic है, इसमें आपको सारे LED light setup के साथ यह bike दी गई है, तो यह एक addition cassette तो आप इस बाले segment में, और यह हमारे सामने जो steel black है, तो इसका भी same light setup आपको यहाँ पर मिल जाती है, और black के साथ जो यह light का थो है और भी जादा बढ़िया लग रहा है, यहाँ पर देखिए आपको अभी adjustable clutch lever offer की जाती है, यहाँ पर आपको मिल जाती है mobile charging socket, और उस ही सब से bike के look के साथ साथ जो technical facilities है, वो भी ज्यादा कर दिया गए all new classic 350 में, और अब एका tire section की बात करें, front में आपको 190 by 19-inch का alloy wheel offer की जाती है, और rear में आपको मिल जाती है 120, 80 by 18-inch का alloy wheel, यही specialty है इस bike में, यहाँ पर आपको alloy wheel offer की जाती है, front का tire जो है 90-inch का tire है, rear का जो tire है 80-inch का tire है, same, हर classic में आपको same tire setup offer की जाती है, पर यह एक lota bike है, जहाँ पर आपको alloy wheel के साथ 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 जो tire देख सकते है, MRF का tire है, यह tubeless tire के साथ इस bike में दी गई है, और tire के साथ साथ अगर braking system की बात करें, तो इस bike में definitely dual disc, dual channel ABS आपको offer की जाती है, front में आपको मिल जाती 300M का disc, with ABS, and rear profile के अगर बात करें, rear में आपको बाइबरी के brake caliber मिल जाती है, जो definitely बड़ी असी braking system आपको इस bike में provide करती है, और इसके साथ अगर suspension की बात करें, यहाँ पर आपको 41 mm telescopic suspension offer की जाती है, पर यहाँ पर color combination देखिए, ground metal color के साथ black color का combination, और जो steel black है, इसमें देखिए, पूरा जो black color के साथ यह bike आती है, इसका look क इसके साथ यह bike आती है, twin down tube spine frame का इस्तिमाल किया गया इस bike में, जो definitely इस bike को और भी ज्यादा मजूद बनाता है, और इस bike में देखिए, बैश गार्ड लगा हुआ है, यह अलग से आपको लगाना पड़ेगा, बैश गार्ड और जो लेक गार्ड है, जो steel black है, यहाँ पर द यहाँ पर इंस्टोर करना जरूरी है, अभी rider position से दोनों bike को दिखाते हैं, यहाँ पर देखिए, एक grabbril आता है, जो single finish के साथ, यहाँ पर लोगो, split seat आपको यहाँ पर ओफर की जाती है, पर दोनों bike का seat जो है, seat का design तोड़ा सा अलग है, यहाँ पर आपको scramlar type पर design आप देख सकते हैं, तो थोड़ा सा unique look देती है, अगर stealth black की बारे में बात करें, तो यहाँ पर pure black color के साथ यह bike आती है, पर इसमें problem यह है, यह color देखने में जितना खुबसूरत है, इसको maintain करना थोड़ा पर difficult हो जाता है, पर initial look देखिए, काफी बढ़िया लगता है, यहाँ प छोटा सा digital meter offer की जाती है, यहाँ पर आपी add-on किया गया है, यहाँ पर gear number भी check कर सकते हो, यहाँ पर fuel gauge, और right side में यहाँ चोटा सा window आप देख रहे हो, यहाँ पर time दिखा रहे है अभी, पर यह tripper navigator है, यहाँ पर Bluetooth connectivity के साथ, आप turn by turn navigation भी check कर सकते हो, और जैसे आपको बो एक horn आपको यहाँ पर offer की जाती है, right side में यहाँ पर engine kill switch, यहाँ पर आपको EFI button मिल जाता है, जिससे fuel inject होता है in the time of self-start, यहाँ से आप bike ignition on कर सकते हो, यहाँ पर आपको मिलता है hazard button, और जो bike का fit and finish है, जो grip है देख सकते है, काफी premium grip आपको यहाँ पर मिल जाती है, रेट्र इंजिन के बारे हैं, तो भाई, क्लासिक 350 में काफी सारे changes आए हुआ है, काफी सारे modifications आपको इस bike में offer की जाती है, और अभी अपर engine के बात करें, तो देखे, वही J series का engine आपको नय वाला classic 350 मिलती है, यहाँ पर आपको 349cc की air and oil cool engine offer की जाती है, जहाँ पर 20.2bhp पावर and 27 27Nm तो चलिए साथी जात बाइक में बैठते हैं और बैढने के बाद क्लासिक में बैढने का जो फील है वह आपको शेयर करते हैं तो क्लासिक में नायना काफी सारे मोडिपेशन आपको आपको ऑफर की जाती है और इस बाइक की सीटाइट है सबसे पहले यहाँ पर एदस्टेबल लिवर आपको ओफर की जाती है जो डिफिनले यह कमफरेबल राइडिंग आपको देगी यहाँ पर आभी गियरशिप इंडिकेटर आपको मिल जाती है यहाँ से आप मोबाइल को भी चार्ज कर सकते हो तो काफी सारे नया ना फीचर्स आपको इस बाइक में मिलती है, specially यह जो stilt black और gunmetal gray color है, इसमें आपको alloy wheel और tubeless tire offer की जाते हैं, मतलब पंचर होने का डर बिल्कुल भी नहीं, हाला कि आप दूसरे classic में भी यह tire install करा सकते हो, पर इस बाइक में आपको company fitted tubeless tire offer की जाते हैं, जो बढ़िया चीज है, और जो go on classic ह newly launched है, उसमें आपको spoke wheel के साथ साथ अभी tubeless tire का भी option आता है, वो वीडियो अगर नहीं देखें तो जाके जलूर चेक कीजिए, एक question, हरे कोई, जब पहली बार royal infill bike खरीने के लिए planning करते हो, तो मन में आता कि यार, इस bike से mileage कितना निकल सकते है, टूली कितना mileage निकलता है, तो देखें, top speed इसका है, 125-130 तक, maximum top speed आप इस bike से निकाल सकते हो, और अगर अच्छा rider हो, मतलब, बाइक को प्रफरली मिंटेन करते हो, time to time servicing कराते हो, और बहुत जाता खींच के आप बाइक नहीं चलाते हो, मतलब, comfortable rider हो, राइडिंग को एंजोय करते हो, तो आपके अराम से mileage आप इस bike से निकाल सकते हो, तो चली भी बात करते हो, इस bike की latest onward price, और अगर आप ये bike खरीदना चाहते हो, तो कितना down payment करने के साथ, आप ये bike खरीद सकते हो, और finally onward price बताने से पहले आपको बता दू, मैं हूँ अभी शिलीगूरी में, यहापे शिलीगूरी ड distributor में जाके bikes check कर सकते हो, सारे variants, सारे colors यहाँ पे आचुके है, इसके साथ साथ bullet में एक नया changes आया हुआ है, उसका details मैं next video में जरूर शेयर करूँगा, अभी अगर स्पेशली इस steel black and gun metal gray color की onward price की बात करें, ये bike अभी 2,60,000 onward price के साथ, showroom में available है, और अगर minimum down payment की बात करे तो 55,000 से 60,000 down payment करने के साथ, ये bike up to 5 years के EMI scheme में आप खरीच सकते हो, बाकि जितना भी EMI scheme या down payment आप बताते हैं, वो आपकी civil score के उबर depend करता है, अगर आपका civil score documentation proper है, तो इससे भी कम down payment करने के साथ भी आप ये bike फिनाज में खरीच सकते हो, तो ये all new classic 350 आपको कैसे लगा कमेंट्स जरूर कीजीगा, और चैनल पे नए हो, चैनल को फटा फट से सब्सक्राइब करके राखिए, क्योंकि एक के बाद एक नए आपडेट्स और रेगूलर बिसिस अभी आता रहेगा, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए safe right, safe light